हेलो स्टूडेंट्स, सूचना के इस प्रकरण में आपको ये बताया जा रहा है कि पीएचडी का जो प्रवेश परीक्षा 16 जनवरी को होना था vksu में, अब ये 27 February को होने वाली है। 27 February का डेट फिक्स हो गया है और ये रोहतास ज़िले में ही होंगे। पहले भी ये रोहतास ज़िले में ही चार कॉलेज पर सेंटर दिया गया था, वहाँ एग्ज़ाम होना था। तीन हज़ार विद्यार्थी इसमें शामिल होंगे। कुछ दिन पहले जब लॉकडाउन नहीं हटा था तो उस समय के अखबार में भी ये बात आई थी कि इंटर परीक्षा के बाद vksu आयोजित करेगी पीएचडी परीक्षा, लेकिन इंटर के साथ साथ मैट्रिक एग्ज़ाम का भी सेंटर इसी कॉलेज में पड़ता है। इस कारण से ये इस समय पीएचडी का एग्ज़ाम होना संभव नहीं था, तो इसको पोस्टपोन किया गया था। और जो भी शेड्यूल जारी होता है एग्ज़ाम का, वो उच्च शिक्षा विभाग का निर्देश जो होता है उसी के आधार पर ऐसा किया जाता है। तो यहाँ पर जो बताया गया था कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जाएगा और ये पैट जो है इस बार नए पैटर्न पर हो रहा है। पीएचडी एडमिशन टेस्ट को पैट कहते हैं। तो ये दो पाली में, दो सिटिंग में एग्ज़ाम होगा। इसमें पहला पाली में जो एग्ज़ाम होगा वो एक घंटे का होगा और ऑब्जेक्टिव प्रश्न सारे रहेंगे। और दूसरा पाली पर जो पाली है उसमें दो घंटे का एग्ज़ाम होगा। टोटल तीन घंटे का होता है। पहला सिटिंग में एक घंटे का और दूसरा सिटिंग में दो घंटे का, जो सब्जेक्टिव होगा दूसरा सिटिंग वाला, उसमें आपको क्वेश्चन का आंसर डिटेल्स में लिखना होता है। टोटल विद्यार्थी लगभग तीन हज़ार हैं, तो इसलिए चार सेंटर बनाए गए हैं। जो प्राचीन इतिहास यानी एंशिएंट हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं उनका एग्ज़ाम नहीं होगा, क्योंकि उनका फॉर्म भराया तो गया था कि इस आशा में, प्रत्याशा में कि उच्च शिक्षा विभाग से परमिशन मिल जाएगा, लेकिन नहीं मिला, इसलिए उनका एग्ज़ाम नहीं होगा अभी। तो आप सबको सूचना था और हो भी गया होगा। एडमिट कार्ड सबने लोड भी कर लिया था, नहीं जो जिन किए होंगे ऑनलाइन लोड कर लेंगे, अपने विभाग से मिल कर के सब कुछ समझ लेंगे। धन्यवाद।